आज की जो वीडियो है वो उन सब लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है जो चूहों से परेशान है और उनको मारना भी नहीं चाहते और घर से भगाना भी चाहते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो स्पेशली है। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए, क्योंकि अगर एक चूहा भी हमारे घर में घुस जाता है तो सौ बीमारियां और सौ परेशानियां लेकर के आता ही आता है। और इनकी ग्रोथ तो इतनी जल्दी होती है कि बहुत ही ज़्यादा जल्दी होती है। तो इसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि इनको हम कैसे घर से भगा सकते हैं, वो भी बिना मारे। कुछ लोगों का मानना है कि इन्हें इसलिए नहीं मारते क्योंकि भगवान की, जैसे गणेश भगवान के वाहक हैं, इस टाइप से इनको नहीं मारना चाहते। और कुछ लोग इसलिए नहीं मारना चाहते क्योंकि वो मार ही नहीं सकते, क्योंकि ये हाथ तो आते नहीं है तो मारें कैसे। और कुछ लोगों के साथ उल्टा ही होता है कि वो मारना इसलिए नहीं चाहते कि अगर ये मर जाएंगे तो इनको ढूंढेगा कौन, क्योंकि ये पता नहीं कहाँ पे घुस के मरेंगे अंदर, जैसे कि कोई बड़ा बक्सा हो गया या फिर कहीं पे भी ये मर जा सकते हैं, तो उनके लिए भी वो बड़ी परेशानी का कारण बन सकते हैं, जिससे कि बदबू पूरे घर में आती है और ये समझ में भी नहीं आता कि ढूंढे तो आखिर कहाँ ढूंढे और ये चूहा मरा है तो कहाँ पे मरा है। तो अगर आप भी इन सब बातों से परेशान हैं और चूहों से छुटकारा पाना चाहते हैं, वो भी उनको बिना मारे और बिना कुछ खास मोटा खर्चा किए हुए, तो ये वीडियो आप ही के लिए बनाई गई है। तो प्लीज़ बिना स्किप किए इसको पूरा देखिए ताकि एक भी चीज़ आप मिस ना कर सकें। और ये जो रेमेडी है ये हम घर पर ही तैयार कर रहे हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले ले लेंगे हम आटा, नॉर्मल वाला आटा मैंने यहाँ पे लिया है जिससे हम रोटी बनाते हैं। उसके बाद में हम ले लेंगे इसमें बेकिंग सोडा, जो कि मीठा सोडा आता है वो वाला। और ये देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट, इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी विक्स। विक्स वैसे तो कोई ख़ास नुकसानदायक नहीं है, लेकिन चूहों के लिए ये हानिकारक है। इतना भी हानिकारक नहीं है कि वो खा के मर जाएं, लेकिन उनको टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, इतना ही बस ये हानिकारक है उनके लिए। और ये देखिए, उसके बाद में हमें क्या करना है, इसके अंदर आपके पास जो भी कोई ब्रेड हो, बिस्किट हो, जो भी आप नॉर्मली खाते हो, कोई भी ब्रेड या बिस्किट हो, वो इसमें मिला देंगे, ताकि इसका जो खुशबू है वो उस चूहे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। जो भी चीज़ें हमें पसंद है वही चूहे को भी पसंद आती हैं। इसमें हम देसी घी भी ऐड करेंगे। देसी घी की जो खुशबू है वो इनको बिल्कुल, ये कहीं पे भी छुपे हो इनको खींच ही ले आएंगी। और ये देखिए, इस टाइप से हम इसको देसी घी में मिक्स कर देंगे। और उसके बाद में हम मिलाएंगे इनमें मोटी वाली चीनी। चीनी किस लिए कि जैसे अंदर वाला जो हमने कुछ भी मिलाया है उसको थोड़ा सा कोटिंग कर देंगे ऊपर से, तो चूहे के अगर थोड़ी बहुत स्मेल आ भी रही होगी तो भी वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाएगा और ज़रूर से इसको खाएगा। और यही तो हम चाहते हैं कि वो खाए और खाने के बाद हमेशा के लिए हमारे घर से दूर भाग जाए। तो इस टाइप से इसको हम तैयार कर लेंगे, छोटी-छोटी गोलियां बनाएंगे। और गोलियां आप हो सके तो रात के समय यूज़ करिए, वैसे तो दिन में भी रखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बाकी चूहे जो हैं वो रात को ही ज़्यादा गदर मचाते हैं और रात को ही ज़्यादा निकलते हैं। तो अगर हो सके तो रात के समय अपने खाने पीने का जितना भी सामान है वो एकदम सेफ रख दीजिए, यानी कि चूहों की पहुंच से दूर रख दीजिए। और उसके बाद ये रेमेडी जो हमने बनाई है ये आप तैयार कीजिएगा और kitchen में, बाथरूम में या फिर जहाँ पे भी आपको लगता है आपका घर है, आप ज़्यादा अच्छे से जानते होंगे कहाँ पे चूहे ज़्यादा घुसते हैं, तो वहाँ पे ये सब रख दीजिए। और साथ में एक दरवाज़ा खिड़की खुला भी रखिए ताकि चूहे खाएँ तो वो भागने के लिए उनको रास्ता मिल पाए। जो ये जो रेमेडी है ये नॉर्मल वाले चूहों पे ही यूज़ में आएगी। अगर आपके घर में कुछ ज़्यादा ही बड़े और मोटे चूहे हैं, यानी कि ख़तरनाक वाले, तो उनके लिए भी एक हार्ड वाली रेमेडी हमने बना करके ऑलरेडी चैनल पे डाल रखी है। अगर चाहें तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching.